दोस्तों, कुछ दिनों से आप लोगों में से कई लोगों ने कमेंट किया कि ryzen 7 7700 के साथ में pc build करा दीजिए, हमें थोड़ा हैवी वर्क करना है और कम से कम बजट में कितने में बिल्ड हो जाएगा। तो यहाँ पर जो लोग भी ryzen 7 7700 के बारे में सोच रहे हैं वो लोग बजट में कोताही ना करें, क्योंकि यहाँ पर आपको बजट लगने वाला ही है, क्योंकि ये सेवेंथ जनरेशन का है, उसके साथ में ryzen 7 है। सेवेंथ जनरेशन होने की वजह से ये पूरा सेटअप जो है डी डी आर फाइव के साथ में सेटअप बनता है। पूरा रैम भी डी डी आर फाइव लेना होगा, मदरबोर्ड डी डी आर फाइव लेना होगा, क्योंकि इसके अंदर ए एम फाइव सॉकेट आ जाता है, जिसकी वजह से ये पूरा ओवरऑल टोटल कॉस्ट इसका बढ़ जाता है। फिर भी कम से कम में कितने में बन सकता है, हम कौन-कौन सा इसके अंदर कंपोनेंट्स लगा सकते हैं जो कम बजट के अंदर लगा सकते हैं, हम उस पर बात करेंगे। काफी कम बजट के अंदर अगर आपको बनाना है तो आपको सेवेंथ जनरेशन में ही चाहिए, तो आई फाइव पर जो है आप असेंबल कर सकते हैं, उस पर भी वीडियो आएगी, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। लेकिन यहां पर हम लोग बात कर रहे हैं ryzen 7 7700 के बारे में, जिसके बारे में हम लोग समझने वाले हैं कि कम से कम में कितने में बनेगा। बस समझने के लिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहें और वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें, एक प्यारा सा कमेंट कर दिया करें कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, क्योंकि आप लोगों के कमेंट के आधार पर ही मैं वीडियो लेकर के आता हूं। आइए दोस्तों समझते हैं। तो इसके अंदर एक्चुअली एक ही नंबर के दो प्रोसेसर हैं, यानी कि ryzen 7 का 7700 एक है और एक जो है 7700X है। दोनों में प्राइस में थोड़ा अंतर है और प्राइस के साथ में परफॉर्मेंस में भी अंतर है। अगर हम ryzen 7 के 7700 की बात करें, ये जो है बेस फ्रीक्वेंसी इसकी 3.8 गीगाहर्ट्ज है और बूस्ट में ये 5.3 गीगाहर्ट्ज तक जाती है। डी डी आर फाइव बावन सौ मेगाहर्ट्ज तक की मेमोरी को सपोर्ट करता है और इसकी टी डी पी पैंसठ वाट तक है। बाकी पी सी आई जेन 4 को सपोर्ट करता है और बाकी वहीं पर अगर हम 7700X की बात कर लें तो यहां पर स्पेसिफिकेशंस थोड़ा सा चेंज हो जाता है, थोड़ा सा यह हैवी पड़ेगा। और दोनों ही जो प्रोसेसर है ये 8 कोर और 16 थ्रेड्स के हैं और 14 एम बी कैच के साथ में ये आते हैं और 5 नैनोमीटर पर बेस्ड हैं, जेन 4 आर्किटेक्चर पर ये बने हुए हैं। और वहीं पर अगर बेस क्लॉक एक्स वाले वर्जन की बात करें तो 4.5 गीगाहर्ट्ज है और टर्बो बूस्ट में ये 5.5 गीगाहर्ट्ज तक जाती है। यानी अगर आपको हमेशा हैवी टास्क करना है तो आपको 7700X को बाय करना चाहिए। इसकी टीडीपी जो है मैक्सिमम 105 वाट तक जाती है। आप समझ सकते हैं कि ये कहां तक परफॉर्मेंस देने वाला है। तो कहीं ना कहीं जो विदाउट एक्स है यानी 7700 है, उससे फॉर बेटर जो है परफॉर्मेंस आपको 7700X देने वाला है। यहां पर बजट की अगर हम बात करें, ryzen 7 7700 का प्राइस तैंतीस हजार पांच सौ रुपए है और वहीं पर अगर एक्स की बात करें तो वो है चौंतीस हजार तीन सौ रुपए। बहुत ज्यादा प्राइस का अंतर नहीं है। अगर ये प्राइस रहा तो आप एक्स को जो है बाय कर सकते हैं, यानी 7700X को बाय कर सकते हैं, आपके लिए बेनिफिशियल साबित हो सकता है। बाकी सारी चीजें वही रहनी है।
अब हम बात करते हैं मदरबोर्ड की। तो चूंकि मदरबोर्ड इसके कॉस्टली पड़ने वाले हैं, क्योंकि डी डी आर फाइव वाले मदरबोर्ड इसके अंदर लगने वाले हैं, जिसके अंदर कम से कम आसूस का prime B six fifty M dot A WiFi के साथ में ये काफी बेहतर है, मात्र बीस हजार नौ सौ निन्यानवे यानी इक्कीस हजार के अंदर। चूंकि ये बजट में है, इसके जो डी डी आर फाइव के मदरबोर्ड है अभी भी बहुत महंगे हैं, उसके अंदर सस्ता यही है। तो आपकी मजबूरी है अभी फिलहाल ये मदरबोर्ड कम से कम में आपको इसे बाय करना पड़ेगा, इससे नीचे अभी कोई सोल्यूशन नहीं है। मदरबोर्ड इक्कीस हजार रुपए का कम से कम ये आपको बाय करना होगा, जो कि वाईफाई के साथ भी आता है, पीसीआई 5.0 को सपोर्ट करता है, M dot two N V M E का सपोर्ट मिलता है, वाईफाई 6 के साथ में आता है, यानी कि सारी चीजें बिल्कुल भी लेटेस्ट है इसके अंदर। वीआरएम सेक्शन भी बहुत ही पावरफुल आपको देखने को मिल जाता है, इसको कम से कम बाय करना पड़ेगा आपको। उसके बाद नेक्स्ट मदरबोर्ड की बात करें तो इससे ऊपर अगर आपको जाना है, थोड़ा सा और बेहतरीन चाहिए, gaming फील और आपको लेना है, हैवी gaming करना है, या फिर आपको हैवी वीडियो रेंडरिंग वगैरह करना है, ग्राफिक कार्ड हैवी से हैवी आगे चल करके लगाना है, तो आसूस टफ gaming का मॉडल आप बाय कर सकते हैं। B six fifty M plus आप बाय कर सकते हैं, ये भी वाईफाई के साथ में आ रहा है और ये इस वक्त जो है 24,000 का पड़ेगा, चौबीस हजार रुपए का पड़ेगा, जो कि एक बेहतरीन मदरबोर्ड हो सकता है इस बजट के अंदर। वैसे तो आने के लिए चालीस हजार, पैंतालीस हजार, पचास हजार लाख रुपए तक के आ रहे हैं, लेकिन चूंकि हम लोग बजट की बात कर रहे हैं तो कम से कम ये सारी चीजें आपको बाय करनी पड़ सकती है। उसके बाद नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो एक और है जो बहुत ही फेमस है gaming में, खास करके M S I Mag B six fifty M Mortar का वाईफाई के साथ में। मोर्टार मॉडल बहुत ही ज़्यादा gaming में फेमस रहा है और बहुत ही ज़्यादा ड्यूरेबल भी रहा है। इस वक्त इसका प्राइस जो है पच्चीस हज़ार यानी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, ये भी आप बाय कर सकते हैं। यानी इनका जो रेंज है मिला जुला करके बीस से पच्चीस हज़ार रुपये में आपको मदरबोर्ड पर खर्च करना पड़ेगा, लेकिन ये वाकई में कैपेबल हैं, उतना बेहतरीन ये मदरबोर्ड है। उसके बाद जो है रैम पे चले जाते हैं। रैम की सिंगल स्टिक अगर डी डी आर फाइव की लेते हैं आठ जी बी के अंदर अड़तालीस सौ मेगाहर्ट्ज में, तो क्रूशियल का पड़ रहा है विदाउट हीट सिंक सत्ताईस सौ रुपए का। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट पर जाते हैं, हीट सिंक के साथ में लेते हैं, चूंकि इतना महंगा मदरबोर्ड अगर आप ले रहे हैं, प्रोसेसर बाय कर रहे हैं, तो एक अच्छा सा आपको रैम ही बाय करना पड़ेगा। तो कम से कम जो है किंगस्टन फ्यूरी का आर जी बी जो रैम है हीट सिंक के साथ में आती है, आठ जी बी का लेते हैं बावन सौ मेगाहर्ट्ज में, तो ये आपको पड़ता है पैंतालीस सौ छियालीस सौ रुपये का, क्योंकि इस वक्त जो प्राइस है पैंतालीस सौ इक्यासी रुपये है, यानी करीब करीब फोर्टी सिक्स हंड्रेड में ये आपको पड़ेगा कम से कम आठ जीबी का एक स्टिक। लेकिन वहीं पर मैं कहना चाहूंगा कि जब भी आप एएमडी के साथ में, एएमडी के प्रोसेसर के साथ में आप pc build कर रहे हैं, तो कोशिश करें ड्यूअल चैनल इसका यूज करें, यानी दो स्टिक लगाएं। कोई भी अगर आपको जैसे आठ जीबी में चार चार जीबी तो मिलेगा नहीं डी डी आर फाइव में, आठ जीबी लगाते हैं तो आपको एक ही स्टिक लगानी पड़ेगी। लेकिन जब सोलह जीबी अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो आठ आठ जीबी का दो स्टिक यूज़ करें और वो आप अलग-अलग बाय ना करें, एक ही साथ में अगर आप बाय करते हैं तो उससे आपको परफॉर्मेंस मिल पाएगी।
एक साथ जब आती हैं, ड्यूल चैनल बोल करके जब आप बाय करते हैं तो वो उसी हिसाब से फ्रीक्वेंसी मैच करके कंपनियां भेजती हैं ताकि आप उसका बेहतरीन परफॉर्मेंस निकाल पाएं। अलग-अलग बाय करते हैं तो प्रैक्टिकली अगर परफॉर्मेंस भले ही सारी चीजें एक जैसी हैं, लेकिन फ्रीक्वेंसी में अंतर आएगा तो उसका परफॉर्मेंस आप नहीं निकाल पाएंगे। इसीलिए जब भी दो स्टिक लगाते हैं तो बेहतर परफॉर्मेंस के लिए ड्यूअल चैनल यानी कि दोनों ही स्टिक को एक साथ खरीदना होता है। एक साथ का मतलब एक ही पीस को दो ऑर्डर नहीं किया जाता। ड्यूअल चैनल के आते ही हैं जिसके अंदर एक ही पैकेज में दो स्टिक होती है, जिसका मैं लिंक दे रहा हूं, आप वहां से बाय करें तो आपको बेहतर परफॉर्मेंस मिल सकता है। बाकी सिंगल स्टिक अगर आप सोलह जीबी लगाना चाहते हैं तो क्रूशियल रैम के अंदर सिंपल विदाउट हीट सिंक का छह हजार रुपए का पड़ेगा। वहीं पर क्रूशियल वेगेंस का हीट सिंक वाली सोलह जीबी लेते हैं तो ये पांच हजार छह सौ रुपए का पड़ेगा सिंगल स्टिक। वहीं पे अगर आप डबल लेते हैं तो किंगस्टन फ्यूरी बीट्स का अगर आप लेते हैं बावन सौ मेगाहर्ट्ज का तो इस वक्त बहुत ही हाई प्राइस है, आठ आठ जीबी की दो स्टिक मिलेगी और इस वक्त इसका प्राइस जो है छब्बीस हजार तीन सौ बीस रुपए है। बहुत ही हाई प्राइस है, इसको लेना सही नहीं है। ये जब सही प्राइस आएगा तब आप इसको बाय कर सकते हैं। बाकी ड्यूअल चैनल में चाहिए ही तो इस वक्त जो है पैट्रियोट का वाइपर वेनोम जो है D D R five सोलह जीबी आठ आठ जीबी का दो स्टिक जो है छप्पन सौ मेगाहर्ट्ज में आपको मात्र सात हजार चार सौ रुपए में मिल जाएगा। आप इसको लगा सकते हैं, इससे भी आप एक अच्छा परफॉर्मेंस निकाल पाएंगे, उतनी प्रॉब्लम नहीं है। इसके अलावा जो है एक और मॉडल मैंने दिया हुआ है, दो तीन लिंक मैं दे रहा हूं सोलह जीबी में ड्यूअल स्टिक में, आप वहां से आप देख करके आप उसको यूज करेंगे तो आपको बेहतर परफॉर्मेंस मिलेगा। कहने का मतलब जब ड्यूअल चैनल आप AMD Ryzen में जब बिल्ड कर रहे हैं तो ड्यूल चैनल जब यूज करते हैं तो परफॉर्मेंस बहुत बेहतर मिलता है। वहीं पर इंटेल के अंदर उतना प्रैक्टिकली प्रभाव नहीं पड़ता, लेकिन जो AMD Ryzen के साथ में जो प्रभाव पड़ता है वो आपको बिल्कुल दिखता है ड्यूल चैनल में, बिल्कुल वो प्रभाव आप समझ सकेंगे, महसूस कर सकेंगे, बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस निकल करके आता है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। बाकी अगर हम एसएसडी की बात करें तो कम से कम WD का ब्लू एस एन पाँच सौ सत्तर आपको लगाना है, जिसकी पाँच सौ जीबी की कीमत अट्ठाईस सौ से तीन हजार के बीच में रहती है। इसको आप सेकेंडरी के तौर पर भी यूज कर सकते हैं, चाहे तो प्राइमरी में भी, अगर बजट अभी कम है तो आप इसको प्राइमरी में यूज कीजिए, बाद में इसको सेकेंडरी में डाल दीजिएगा। और इससे ऊपर वाली अगर आप जाते हैं तो WD का ब्लैक एस एन सात सौ सत्तर लीजिए, ये जेन फोर की एंट्री लेवल की एस एस डी है जो कि एक बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दे सकती है कम बजट के अंदर। पाँच सौ जीबी का ये पाँच हजार रुपए के आसपास ही पड़ती है। पाँच हजार एमबी पर सेकंड की स्पीड इसके अंदर मिल जाती है जो कि बहुत अच्छी है सस्ते में, चूंकि जेन फोर की एंट्री लेवल की एस एस डी है। इससे ऊपर अगर आप जाना चाहते हैं तो एस एन आठ सौ पचास है और आठ सौ पचास एक्स है।
वो बहुत ही हाई एंड एसएसडीज हैं और उसका मैंने लिंक दिया हुआ है, एक बार देख लें। उसको अगर आप बाय करते हैं तो थोड़ी महंगी तो पड़ेगी, लेकिन 7000 से ऊपर एमबी पर सेकेंड उसकी स्पीड होती है, जो कि बहुत ही फास्ट स्पीड होगी। अगर आपको gaming करना है, रेंडरिंग करना है, उस कंडीशन में अगर आप उसको बाय करते हैं तो आपके लिए बहुत बेहतरीन जो है परफॉर्मेंस दे सकती है। तो इस तरीके से थोड़ा सा आप अपने हिसाब से इसको सेलेक्ट करें कि आपको कौन कौन सा, आपके बजट के हिसाब से कौन कौन सा सूट करता है। सेवेंथ जनरेशन एक बेहतरीन ryzen 7 के साथ में pc build करने के लिए। और कैबिनेट की बात रही तो मैंने लिंक दे रखा है, एक अच्छा सा कैबिनेट आप सेलेक्ट कर सकते हैं। बेहतरीन कैबिनेट्स की मैंने लिंक दे रखा है और उसके साथ में ही पावर सप्लाई 450 वाट की पावर सप्लाई बहुत है इसके लिए, चाहे तो 550 वाट भी लगा सकते हैं। उसी लिंक पर मैंने 450 वाट का लिंक दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक करेंगे, ड्रैग करके नीचे जाएंगे तो वहां पर अलग-अलग वाटेज मिलेगा। 550 वाट से ऊपर लगाने की जरूरत भी नहीं है, 450 वाट भी बहुत है इसके लिए। तो इस तरीके से इस pc को बिल्ड करेंगे, ये महंगा जरूर पड़ेगा। प्लीज आप एक बार जो है इसका कैलकुलेशन करें, आपके बजट के हिसाब से क्या बैठ रहा है। इससे सस्ता जो भी मैंने ऑप्शन दिया उससे सस्ता अभी फिलहाल तो ryzen 7 का सेवेंथ जनरेशन यानी 7700 का pc build नहीं हो पाएगा, क्योंकि DDR5 motherboard महंगा है, रैम महंगा है। हो सकता है एक आध साल बाद जो है ये सारी चीज़ें सस्ती हो जाएं, लेकिन फिलहाल आपको महंगा ही बाय करना पड़ेगा, इस बजट में आपको जाना ही पड़ेगा, मजबूरी है। सबसे बड़ी बात कि मदरबोर्ड अभी फिलहाल बहुत कॉस्टली है। आपको कैसा लगा, आपको क्या समझ आता है, क्या अभी ये pc build करना चाहिए, प्लीज कमेंट में जरूर बताएं। बाकी पूरी वीडियो देखने के लिए आप सभी का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। पहली बार चैनल पर हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर कर दिया करें, वीडियो अच्छी लगती है वीडियो को लाइक भी कर दिया करें। मैं मिलता हूं अगले किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।